Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and सबसे पहले गाइस आप देख लीजिए आज जो इंटरव्यू क्वेश्चन हम सॉल्व करने जा रहे हो कुछ वो इस तरीके से दिखता है। And by the way guys मैं आपको बताना चाहूँगा जो पीपीटी अभी आपको दिखाई दे रहा है ये हमारे वर्ल्ड बेस्ट JavaScript सीरीज का ही एक पार्ट है। जी हाँ गाइस, तो उसी का ही एक पीपीटी है एंड उसमें भी मैंने ये इंटरव्यू क्वेश्चन इंक्लूड किए। थोड़ा सा समय लग रहा है, डेट्स वाई मैंने सोचा ये जो इंटरव्यू क्वेश्चन है आप लोगों के समक्ष में रख देता हूँ। इसके करने के बहुत तरीके, मैं हमारा जो वर्ल्ड बेस्ट JavaScript सीरीज होगा उसमें मैं आपको दिखाऊंगा डिफरेंट डिफरेंट तरीके कि इसको हम कैसे और बेटर कर सकते हैं। लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे एटलीस्ट आप ये पता लगा सकते हो कि आपका ये जो स्ट्रिंग है वो पैनग्राम है या नहीं। ठीक है, तो गाइस आप क्वेश्चन को एक बार अच्छे से देख लीजिए, यहाँ पे क्या लिखा गया है क्वेश्चन में, आपको समझ में आ जाएगा कि आपको एक फंक्शन लिखना है जिसमें आपको ये चेक करना है कि जो भी स्ट्रिंग आप पास कर रहे हो उस फंक्शन में क्या वो पैनग्राम है या नहीं। अब वो पैनग्राम क्या होता है, आप में से ऐसे बहुत लोग होंगे जो फर्स्ट टाइम इसको सुन रहे होंगे। आपने पान सुना होगा, जो पान खाते हैं, ग्राम किलोग्राम, you know वो, वो इस तरीके से सुना, लेकिन पान एंड then ग्राम हमने एक साथ नहीं सुना था। बट या ये वर्ड जो ये एग्जिस्ट करता है एंड इसका सिंपल मतलब ये है, कोई भी एक ऐसा सेंटेंस या स्ट्रिंग जिसमें सारे you know letters जो है प्रेजेंट हो अल्फ़ाबेट्स के, वो आपका पैनग्राम कहलाता है। अब इसमें कांस्टेंट है कुछ, लेट से आप यहाँ पे देख सकते हो कि अब ये जो इनपुट है string will consist of alphabetical characters and spaces, उसमें अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर्स हो सकते हैं, वो कितने भी हो सकते हैं और उसमें स्पेस भी प्रेजेंट हो सकता है, पहला। दूसरा ये कि ये जो फंक्शन है should handle both the upper case and lower case letters. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो इसमें आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला। And then at the end में consider the English alphabet with 26 letters, मतलब आपको इंग्लिश में जो 26 लेटर्स होते हैं उसको ध्यान में रखते हुए इसको चेक करना है कि वो 26 लेटर्स प्रेजेंट है या नहीं। अपर केस लोअर केस इसको भी चेकआउट करना है, मतलब केस सेंसिटिव का भी आपको ध्यान में रखना होगा। स्पेस आपको रिमूव करना होगा एंड then आपको वन बाय वन चेक करना होगा क्या वो सेंटेंस में ए टू जेड वो प्रेजेंट है या नहीं लेटर्स। ऑलराइट गाइस, तो आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से, अगर मैं आपको सिंपल बोलता हूँ, मैंने अगर आपको ये एक सेंटेंस लिख के दी और मुझे बस इतना जानना है क्या इस सेंटेंस में A B C D E F G H I J K इस तरीके से करते करते गाइस ये आपका Y Z X Y जी इस तरीके से जो होता है ना, मतलब टोटल ए से लेके जेड तक सारे लेटर जो है प्रेजेंट होने चाहिए। क्या इसमें वो है या नहीं आपको वो चेक करना है, मतलब अब बस आपको दिमाग लगाना है। This is it, यही है क्वेश्चन बस। ए बी सी डी से लेके एक्स वाई जेड तक वो टोटल 26 लेटर्स है या नहीं। अब आप गाइस एक काम कीजिए, आप वीडियो को कीजिए, I mean कीजिए पॉज एंड आप खुद से सोचिए कि ये अब आप कैसे कर सकते हो। थोड़ा सा एटलीस्ट 10 मिनट अपने आप को दीजिए, वीडियो पॉज करके रखिए एंड सोचिए आप ये कैसे कर सकते हो, ठीक है। एंड uh, साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जैसे यहाँ पे बहुत सारे सेंटेंस है जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है when it comes to your pangram करके। आप यहाँ पे देख सकते हो how often does every letter in alphabet appears in a sentence.
That's exactly what makes a pangram special. तो ये बहुत स्पेशल है एंड हार्डली बहुत कम गिने चुने कुछ सेंटेंस है जो आपको गाइस पैनग्राम मिल दिखता है कुछ इस तरीके से। तो ये ये सेंटेंस आपका ट्रू आना चाहिए बेसिकली, ठीक है। ऑलराइट, आई होप आपको पता चल गया पैनग्राम सच में इंपॉर्टेंट है। एनाग्राम करके भी होता है जो आपको JavaScript के कोर्स में दिख जाएगा। But if you know what is anagram let me know in the comment section. And guys already JavaScript का वीडियो मैं पहले भी अपलोड कर चुका हूँ, तो इसी का ही मैं अपडेटेड बनाने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा मजा आएगा। आई नो बहुत बकबक हो गई है, बट यार दिस इज इट. अब यही है, आपको लॉजिक बिल्ड करना है तो इसी तरीके से आप लॉजिक बिल्ड कर सकते हो कि इसको आपको टुकड़ों में तोड़ना होगा, डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक आपको लगाना होगा। मैंने तो फॉर लूप लगाया था, फॉर के अंदर फॉर लूप एंड बहुत कुछ किया था, वो काम कर गया। देन मैंने एक और तरीका यूज़ किया था, वो भी काम कर गया। मैं आज आपको एक सिंपलेस्ट तरीका बताता हूँ जिससे आपका काम हो जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, इस सेंटेंस में ए से लेके जेड तक टोटल 26 लेटर्स प्रेजेंट है या नहीं, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अगर कल के दिन अगर यहाँ पे suppose Z Z Z Z Z Z इतने सारे जेड आ गए, ऑब्वियसली अब हमारे इस सेंटेंस में 26 से ज़्यादा लेटर्स एफ आई वी ई, अगर इसको भी मैं 1 2 3 4 इस तरीके से गिनूंगा उससे ज़्यादा होगा। लेकिन क्या आपको एक चीज़ मालूम है, कोई भी सेंटेंस हो, ठीक है, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। अगर मैं यहाँ पे कर रहा हूँ कंसोल डॉट लॉग, ये लॉजिक है, इसके डिफरेंट डिफरेंट तरीके हैं जो मैं आपको कोर्स में बताऊंगा। आज एक सिंपल तरीका ये कि आपको बस ये देखना है कि उसमें टोटल ये 26 कैरेक्टर्स है या नहीं। अगर किसी तरीके से मुझे बस इतना मिल जाए कि वो इक्वल टू इक्वल टू 26 है या नहीं, मेरा काम हो गया ना। तो ये हम कैसे कर सकते हैं, ध्यान से देखना। आ, मैं एक काम करता हूँ, लेट है ना new S T R, mu नहीं न्यू मैं चलता हूँ एस टी आर, ठीक है। ध्यान से देखना, अगर मैं यहाँ पे A A B B C C D D E F F G G H H I J J K K इस तरीके से अगर मैं लिख दूँ, है ना, ध्यान से देखना मैंने ये लिखा है। अब यहाँ पे अगर मैं new, we have a set method, उसमें अगर मैं न्यू एस टी आर पास कर दूँ, हम सबको मालूम है कि ये हमें एक यूनिक वैल्यू रिटर्न करता है, राइट। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, अब मैं डायरेक्टली इसको रन करूँगा। अब मुझे कंसोल में जाने की कोई नीड नहीं है, मैं डायरेक्टली यहाँ पे कर सकता हूँ। मुझे सेट मिल चुका है with unique characters, I mean letters आप बोल लीजिए, कैरेक्टर भी आप बोल सकते हो। बट कहने की बात यह है कि भले ही मेरे इस सेंटेंस में वो ए बी सी डी चाहे जितने भी बार आ जाए, इट डजेंट मैटर, स्ट्रिंग में भी आपका ये जो सेट मेथड है वो काम करता है, जहाँ पे वो आपको सिर्फ और सिर्फ जो यूनिक कैरेक्टर है, सपोज ए जो है, चाहे आप वो हज़ारों बार आप लिख दो इस तरीके से इतने कंट्रोल एस सेव, बट यहाँ पे देखना सेट अभी 11 है, मैं एंटर हिट करूंगा अभी भी मुझे यहाँ पे वो 11 ही मिलेगा। तो गाइस आपका जो दिमाग है उसमें एक घंटी बजी होगी, अच्छा हमें तो ये चेक करना है कि ठीक है भाई मुझे तो 26 लेटर्स चाहिए, किसी तरीके से अगर ये सेट में यहाँ पे इंस्टेड ऑफ 11 अगर मुझे 26 मिल गया, इट मीन्स वो मेरा पैनग्राम है। क्योंकि अगर आप ए बी सी डी कुछ भी लिखते हो, ये ऑलवेज आपको ए एक बी बार बी एक बार सी एक बार ही देने वाला है।
अब सपोज इसमें X Y and then Z add कर रहा हूँ, लास्ट में मैंने सिर्फ एक्स वाई जेड ऐड की तो ग्यारह बारह तेरह एंड देन चौदह होना चाहिए, ठीक है। अब मैं इसको रन करता हूँ, मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, ये देखो अब मुझे चौदह मिल गया। आई होप अब आपका दिमाग आ चुका है। अब इंस्टेड ऑफ दिस पार्ट, है ना, ये जो भी था इसको मैं हटाता हूँ इस तरीके से, है ना, कंट्रोल एस सेव करता हूँ। ये क्यों ना ये एस टी आर के न्यू एस टी आर के बदले में ये ऐड कर दूँ, है ना। अगर अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ये देखो मुझे सत्ताईस आ गया। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम हो रहा है, आपके दिमाग में आया होगा अरे कितना ईजी मैं तो अभी कर दूंगा, लेकिन एक प्रॉब्लम हो गया कि इंस्टेड ऑफ ट्वेंटी सिक्स, हालांकि यहाँ पे सिर्फ ट्वेंटी सिक्स ही था, बट फिर भी मुझे ट्वेंटी सेवन आ गया। एंड उसके पीछे का रीज़न मैं अब आपको बताता हूँ। उसके पीछे का रीज़न ये है कि ये आपको एक यूनिक वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। अब एफ आया नो प्रॉब्लम, आई आया नो प्रॉब्लम, वी आया नो प्रॉब्लम, ई आया no problem, but after E यहाँ पे आप ध्यान से देखना इस पर्टिकुलर पोजीशन पे तो कोई वैल्यू है ही नहीं। ये वाले जगह पे यहाँ पे देखो कोई वैल्यू दिख रहा है आपको? इस जगह पे कोई वैल्यू नहीं है, इस जगह पे तो कोई वैल्यू है ही नहीं। क्यों? क्योंकि वो एक स्पेस है। एंड जब भी आप ये सेट मेथड यूज़ करते हो तो उसमें आपको एक स्पेस भी तो एक यूनिक वैल्यू हो सकता है, ठीक है। उसने एक यूनिक वैल्यू वहाँ पे दे दी तो अब गड़बड़ हो गया, अब ये सत्ताईस हो गया तो ये लाइक ऑलवेज फॉल्स आएगा क्योंकि इक्वल टू ट्वेंटी सिक्स नहीं है। तो यहाँ पे याद है हमारे इस पीपीटी में क्वेश्चन पूछा गया है, कुछ चीज़ें जो आपको ध्यान में रखनी है, let's say upper case, let's say lower case, and साथ ही साथ it must contain characters and then spaces. देखा स्पेसेस भी हो सकता है, ठीक है। अभी फिलहाल लोअर केस एंड बेसिकली ये अपर केस का तो सीन होगा ही नहीं यहाँ पे, क्योंकि चाहे जो भी अपने को तो टोटल जो इसकी लेंथ है उससे मतलब है, हालांकि सेट में लेंथ नहीं होता है बट फिर भी राइट। तो हम क्या करेंगे, let's do one thing, let है ना लॉजिक अब आपको बिल्ड करना है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, कोई भी एक सेंटेंस में अगर आपको स्पेस हटा के सिर्फ आप ये और ये इस तरीके बेसिकली इस तरीके से बेसिकली अब आपको स्पेस हटाना है तो आपका सेंटेंस कुछ इस तरीके से दिखना चाहिए। स्टेप बाय स्टेप जाना है। पहला स्टेप ये था कि मुझे यूनिक वैल्यू चाहिए जो कि मुझे मिल गया, एंड मुझे आइडिया आ गया ठीक है यार अगर ये ट्वेंटी सिक्स हो गया मतलब ए से लेकर जेड तक प्रेजेंट है उसमें, बट अब प्रॉब्लम ये आ गई कि मेरे इस केस में एक स्पेस भी वो एज अ यूनिक वैल्यू ले रहा है, तो मुझे किसी तरीके से मेरे इस सेंटेंस में मुझे स्पेस हटा के एक कंप्लीट अब तो एक वर्ड चाहिए, बेसिकली एक ही वर्ड बनाना है अब हमें इसको, तो वो अब हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। देखो गाइस लॉजिक ऐसे ही बिल्ड होता है। अब आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके सोचने हैं कि इसको मैं कैसे हासिल कर सकता हूँ। मैं आपको बताता हूँ। देखो एक सिंपल तरीका तो ये है, new S T R will be equal to ये जो भी मेरा एस टी आर होगा dot we have something called replace, है ना, जिसमें अगर आप चलते हो तो ये जो आप आप कह सकते हो बेसिकली इस स्पेस को आपको हटाना है, ठीक है। बट अब मैं आपको बताता हूँ, इस स्पेस को हटाना है किससे, इससे, ठीक है। आप कह सकते हो कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। एंड मैं यहाँ पे अगर न्यू एस टी आर कर देता हूँ इस तरीके से, new S T R control S save, and मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ तो मुझे दो वैल्यू आएगी, जिसमें से सबसे पहला तो आप देख सकते हो कुछ फाइव और दिस इज इट. आपने एक चीज़ नोटिस की, क्या प्रॉब्लम यहाँ पे फाइव और ये जो और के बीच का जो स्पेस था उसने उसको रिमूव कर दिया, राइट, जो कि एकदम सही है। बट प्रॉब्लम क्या है, बाकी जगह का स्पेस की क्या बात है भाई, बाकी जगह तो कुछ हुआ ही नहीं, मुझे सारे स्पेस को रिमूव करना है। तो अब आप सोच सकते हो कि अच्छा ठीक है, एक बार मैं रिप्लेस ऑल करके देखूँ क्या, क्या पता ये काम कर जाए, है ना। तो अब आपको तुक्के तुक्के नहीं बोलूँगा, आपको दिमाग लगाना है। ये देखो मेरा काम कर गया, मुझे एक वर्ड मिल गया। अब अगर ये जो न्यू एस टी आर है इसको अगर मैं यहाँ पे प्रिंट कर दूँ एंड अब अगर मैं ऐसे कर दूँ तो क्या आप मुझे ट्वेंटी सिक्स आएगा, एंड बूम गाइस सी मुझे ट्वेंटी सिक्स आ गई, है ना। ये तो एक तरीका है। दूसरा इसको करने का तरीका भी है, स्प्लिट कर सकते हो, ज्वाइन, इन दोनों की मदद से भी आप कर सकते हो। एंड यहाँ पे मैंने रखा हुआ वो आपको करना है, मैं आपको वो अपने जो मेन JavaScript का वर्ल्ड बेस्ट कोर्स होगा उसमें बताऊंगा। उसमें तो मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके, एंड आई होप ये पीपीटी देख के आप समझ चुके हो कि मैं बहुत मेहनत करूँ एंड हर एक जगह पे ऐसे आपको मतलब मज़ा आ जाएगा क्वेश्चंस देख के, ठीक है। तो यार दिस इज इट, है ना। तो अब बस आपको एक चीज़ करना होगा यहाँ पे, एंड that is कि अब आपको एक फंक्शन की तरह इसको करना है। एंड अब आपको एक चीज़ करना होगा, एंड that is मैं आपको बताता हूँ। न्यू एस टी आर तो ये आपका हो चुका है, राइट। सो इसकी अब मुझे नीड नहीं है, अब मैं हटा रहा हूँ। इवन मुझे इसकी भी कोई नीड नहीं है, ठीक है। मैं सिंपल न्यू एस टी आर जो पहले वो था, अब मैं मेरा जो न्यू एस टी आर होगा वो होगा सिंपल न्यू सेट मेथड पे मैं चल रहा हूँ। यहाँ पे मैं ये जो मेरा न्यू एस टी आर है उसको मैं इस तरीके से पास कर दे रहा हूँ। एंड कंसोल डॉट लॉग पे मैं just new S T R dot length करता हूँ। अभी मैं यहाँ पे जानबूझ के एक चीज़ गलत लिख रहा हूँ, आप लोग को पता चल जाएगा मैं क्या गलत लिख रहा हूँ, ठीक है। मैं जानबूझ के मैंने लिखा है ताकि आपको ये पता चल जाए कि there is something. If let's say कि गाइस अगर ये एक एरे होता तो डॉट लेंथ लिखने पे मुझे उसका टोटल लेंथ मिल जाती, but when it comes to your set, जब आप, हालांकि अगर आप देखोगे तो वो आपको एक ऑब्जेक्ट के फॉर्म में दिख रहा है, बट जो भी वो आप यहाँ पे लेंथ अब एक्सेस नहीं कर सकते सेट मेथड में। सेट के साथ ये जो है अब आप लेंथ नहीं लिख सकते। तो ये जो मुझे इस तरीके से ट्वेंटी सिक्स दिखाई दे रहा है तो उसको अब मैं कैसे गेट करूँ? तो यहाँ पे काम आता है गाइस आपका गूगल, आपका चैट जीपीटी। बेसिकली मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाया मेरे ये JavaScript कोर्स में। तो अब अगर आपको सेट का टोटल वैल्यू या टोटल लेंथ निकालने हो देन उसके लिए वी हैव बस साइज, सिंपल। जानबूझ के मैंने लेंथ लिखा था ताकि आपको पता चल जाए कि लेंथ नहीं होता, साइज होता है। अब अगर मैं यहाँ पे चलूँगा मुझे सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी सिक्स आ रहा है, ठीक है। तो अब मैं ये फंक्शन कॉल कर रहा हूँ, मुझे यहाँ पे इसकी कोई नीड नहीं है। मैं ये फंक्शन जो है मैं यहाँ पे डिफाइन करता हूँ। Let's say const is pangram, ठीक है, इस तरीके से, या ऑल राइट, ये जो पार्ट इसको मैं हटाता हूँ, यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दी। ये जो कंसोल है एज इट इज़ रहेगा, आप चाहो तो इसको इस तरीके से नीचे भी ऐड कर सकते हो। ये जो एस टी आर है आपने यहाँ पे पास की हुई है, इसी को ही मैं यहाँ पे भी पास कर देता हूँ। तो ये एस टी आर यहाँ बेसिकली this is your argument, this is your parameter, get की डेटा यहाँ पे आया। मुझे बस एक कंडीशन ये करना है, रिटर्न ये जो आपका न्यू एस टी आर है, बेसिकली इसका जो साइज़ है, if it is triple equal to twenty six, this is it. तो ये आपका इधर ट्रू या तो फॉल्स रिटर्न करने वाला है। अब मैं अगर यहाँ पे चलता हूँ सो मुझे ट्रू मिल गया एंड दिस इज इट. ये है आपका pangram जहाँ पे आप, आप ये कर सकते हो। इसके डिफरेंट तरीके हैं, इसमें भी एक लिमिटेशन है, एक बग, बग मैं नहीं बोलूँगा, इसमें भी एक प्रॉब्लम है अभी भी, वो आपको फिगर आउट करना है, ठीक है। And let me know in the comment section, मैं अपने वर्ल्ड बेस्ड JavaScript course में उसको फिगर आउट करूंगा एंड इसी सेम प्रॉब्लम को मैं आपको तीन चार पाँच तरीके से दिखाऊंगा कैसे आप ऑसम तरीके से कर सकते हो, जिसमें से ये भी एक तरीका होगा उसमें मैं, ठीक है। अभी यहाँ पे एक चीज़ देखो कि लेट्स से मैं अगर एक जेड, ये जो जे है, ठीक है, इसको मैं हटा रहा हूँ, जे को मैंने हटा दी। अब क्या मुझे छब्बीस देगा? नहीं देगा, मुझे ये फॉल्स देगा। क्यों? क्योंकि इसमें अब वो जेड है ही नहीं और इसकी जो टोटल लेंथ है अब वो ट्वेंटी सिक्स नहीं ट्वेंटी फाइव हो गई है। तो गाइस इस तरीके से आप चेक कर सकते हो क्या आपका ये जो भी वैल्यू, बेसिकली जो भी स्ट्रिंग आप पास कर रहे हो वो pangram है या नहीं। हमें इसमें लोअर केस अपर केस का कोई झंझट नहीं था। रिप्लेस ऑल हमने बहुत ईजिली कर दी, ये अभी भी लाइक फेज में ही है, आई गेस बहुत सारे ब्राउजर भी इसको सपोर्ट करते होंगे। लेकिन आपको पता चल गया ना एक सेंटेंस में से कैसे आप रिप्लेस कर सकते हो, unique values कैसे आप निकाल सकते हो, और जो सेट मेथड में अगर लेंथ फाइंड आउट करना हो तो आप किस तरीके से किस मेथड या प्रॉपर्टी का आप यूज़ कर सकते हो, तो वो आपको इस तरीके से पता चल गया। एंड एक फंक्शन को हम कैसे बना सकते हैं वो भी आज आपने इस वीडियो में देख ली, राइट। अब एक जो प्रॉब्लम मैंने आपसे कहा था वो क्या है, let me know in the comment section. एक सिंपल सा है कि अगर मैं कुछ ऐसी वैल्यू ऐड कर दूं तो ये मेरा फॉल्स होने वाला है, ऑलवेज फॉल्स हो जाएगा। तो वो क्या हो सकता है, let me know in the comment section and मैं उसके ऊपर कल वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। बट आई होप गाइस आपको आज का वीडियो पसंद आएगा एंड पीपीटी का झलक आपने देखा होगा एंड बहुत मेहनत कर रहा हूँ, थोड़ा सा समय लग रहा है, I am really sorry but believe me, बोलते हैं ना जो देर का मज़ा एक अलग होता है, तो वो आपको मिलने वाला है, मैं गारंटी देता हूँ आपको, बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है। कुछ और डाउट हो, अगर आप भी कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहती हो इंटरव्यू क्वेश्चन शेयर करके JavaScript वर्ल्ड बेस्ट कोर्स के लिए, तो let me know in the comment section, जरूर वहाँ पे पेस्ट कर दीजिएगा। And next target is seven lakh subscriber, so please subscribe नहीं किया तो कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.